दोस्तो इस वीडियो में आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि आप लोग कैसे अपने Acces Bank Account में पेंक काड को लिंक कर सकते हो अगर आम लोगों ने without pink card ही अपना account open किया हुआ या फिर आप लोगों का update करने का और रहा है कि आप लोगों को अपने account में pink card update करना है तो आप लोग इस वीडियो में देख पाएंगे कि आप लोग कैसे अपने accessbank account में pink card link कर सकते हैं सो इसको जानने के लिए बने रहे हैं वीडियो में लास तक सुकरते हैं वीडियो को स्टार्ट बस एक छोटे से इंट्रो के बाद आप दोस्तों मैं आप लोग को निखाता हूं कि आप लोग कैसे अपने एक्सेस बैंक अकाउंट में ओनलाइन ही पेंक कार्ड लिंक कर सकते हैं अपडेट कर सकते हैं इसको करने के लिए आप लोग को सबसे पहले access mobile application को open कर लेना है open कर लेने के बाद आप लोग first time आएंगे तो आप लोग को इसमें registration करना होगा तो आप लोग आई button पर click करके वीडियो पर देख सकते हैं कि आप लोग कैसी इस application में registration करेंगे अब दोस्तों आप लोग जब registration कर लेंगे तो आप लोग को इससे interface दिखाई देता है अब आप लोग को top right side में login का button दिख रहा है इस पर click कर लेना है इस पर जैसे click कर लेते हैं आप चाहें तो fingerprint या फिर आप लोग 6 desert की mpin जो registration के time पर बनाई हुए होते हैं उसको put करके आप लोग login कर सकते हैं आपको यहाँ पर एक option दिख रहा है services का आप लोग चाहें तो इस पर click कर सकते हैं या फिर आप लोग top left side में profile का icon दिखेगा इस पर click कर लेना है इसके बाद आप लोग को services and support इसके बाद second option services इस पर click कर लेना है इस पर जैसे क्लिक कर लेते हैं आप लोगों का next page ओपन हो जाए आपको यहाँ पर bottom side में देखेंगे तो आपको red color में सभी icon देखेंगे तो यहाँ पर first option आपको जो दिख रहा है my profile लिखकर इस option पर क्लिक कर लेना है इसके बाद आपको यहाँ पर multiple option आगेन आचुका है आप आपको इसमें एक option दिख रहा होगा second row के अंदर first option update pen का इस पर क्लिक आप guys आप लोगों को यहाँ पर pink card number अपना इंटर कर लेना है इसके बाद आप लोगं को एक square box है इस पर click कर लेना है यह टिक हो जाएगा इसके बाद आप लोगं को bottom side में एक option दिख रहा है update पहले इस पर click कर लेना है आप दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पर link कर आ चुका है success your pen card has been updated और reference number यहाँ पर मिल चुका ह है और यहाँ पर bottom side में हमने बलर कर रखा है यहाँ pen card numbers show कर रहा है तो यहाँ पर हमारा pen card 8 to 10 second में ही यह update हो चुका है वेट करने का time आ रहा था 8 to 10 second का उतना वेट किये हैं लिख कर आ चुका है pen card link हो चुका है और अगर आप लोगं का update करना है तो आप लोगं का pen card update हो चु सकते हैं या फिर पैन कार्ड को अपडेट कर सकते हैं तो अगर आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए तो फिर भी लिंक गया इसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ